Spiderman across the SpiderVerse में क्या तीनों स्पाइडरमैन वापस आ रहे हैं? ट्रेलर में हिंट तो दिया गया है एंड ऊपर से एमसीयू का स्पाइडरमैन इसी स्पाइडर-वर्स में एग्जिस्ट करता है, ये भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है। चलो जानते हैं ट्रेलर के पंद्रह हिडन डिटेल्स जो कि आपने मिस कर दिए होंगे। इंटरनेशनल ट्रेलर के स्टार्ट में हमें तीनों स्पाइडरमैन का पॉपुलर डायलॉग सुनाया जाता है। वैसे हाँ, यूएसए में एक अलग वर्जन रिलीज किया गया है ट्रेलर का, उसका भी एक छोटा सा डिटेल है, वो मैं आगे ब्रेक डाउन कर दूंगा। पहले डायलॉग्स पे आए तो टोबी मैगवायर के स्पाइडरमैन का जो डायलॉग है वो स्पाइडरमैन टू में था, उसने डॉक्टर ऑक्टोपस को ये बोला था। देन सेकंड डायलॉग था एंड्रू गारफील्ड के स्पाइडरमैन का, जो कि उसने अमेजिंग स्पाइडरमैन टू में बोला था। And third obviously Tom Holland के स्पाइडरमैन का डायलॉग है, जो कि उसने स्पाइडरमैन होमकमिंग में बोला था। अब यहाँ जो ये डायलॉग सुनाया गया है इसको आप बस ट्रिब्यूट ही मान के चलना। इनका एक्टर्स का लाइव एक्शन कैमियो यहाँ फॉर श्योर नहीं होने वाला, चांसेस बहुत ही कम है। लेकिन हाँ, एनिमेटेड वर्जन का कैमियो हो सकता है, उनका अपीयरेंस हो सकता है। इस वाले शॉट में जहाँ माइल्स के रूम का सीन दिखाया गया है और ग्वेन उसको मल्टीवर्स में ले जाने आती है, वहीं पर आप ये कॉमिक बुक स्पॉट कर सकते हो। ये है अमेजिंग फैंटेसी इशू नंबर 15, जिसमें स्पाइडरमैन का फर्स्ट अपीयरेंस हुआ था कॉमिक बुक्स में। यही हमें स्पाइडरमैन के कुछ न्यू वर्जन्स का अपीयरेंस दिखाया जाता है, कुछ न्यू वेरिएंट्स को दिखाया जाता है। जहां सबसे पहले तो स्पाइडर वुमन जेसिका ड्रू है, कॉमिक बुक के भी एक स्टोरी लाइन में ये प्रेग्नेंट थी। देन ये है स्पाइडर पंक, जो कि रॉक म्यूजिक बजाकर एनिमी के बैंड बजा देता है। एंड फाइनली है अपना Indian Spiderman Pavitra Prabhakar. Clearly comic book से इस कैरेक्टर का लुक बहुत चेंज कर दिया गया है, लेकिन होप सो कि इस कैरेक्टर का सोल इंडियन हो। वैसे यहाँ और भी कई स्पाइडरमैन के वेरिएंट्स दिखाए गए हैं, लेकिन ऑलरेडी मैंने सबका डिटेल पिछले ब्रेकडाउन में बता दिया था, तो वो वीडियो जरूर देख लेना। एंडिंग में मैं लिंक शेयर कर दूंगा। ग्वेन स्टेसी यहाँ एक्सप्लेन करती है स्पाइडर-वर्स को कि एक ऐसा एरिया है जहाँ सारे टॉप के स्पाइडरमैन के वेरिएंट्स एक साथ आ सकते हैं, एक टीम के जैसे। और इसका आइडिया आया था स्पाइडरमैन 2099 मतलब मिगेल ओहारा को। वैसे बता दो कि इस कैरेक्टर को ऑस्कर आइजैक प्ले कर रहे हैं, जिन्होंने मेन यूनिवर्स में मून नाइट का कैरेक्टर प्ले किया है। यहीं पर इंटरेस्टिंगली मिगेल ओहारा का स्पाइडरमैन एमसीयू के स्पाइडरमैन को मेंशन करता है। वो क्लियरली बोलता है कि मुझे डॉक्टर स्ट्रेंज और उस लिटिल नर्ड का याद मत दिलाओ, अर्थ वन डबल नाइन ट्रिपल नाइन से। और आपको पता ही होगा कि ऑफिशियली एमसीयू के यूनिवर्स का मेन अर्थ जो है उसको अर्थ वन डबल नाइन ट्रिपल नाइन बोला जाता है। तो मुझे लगता है कि ऐसा हो सकता है कि जो कुछ एमसीयू में नो वे होम में हुआ है, मल्टीवर्स के साथ हुआ है वहां उस मूवी में, उसी से इम्पैक्ट इस मूवी पे भी हुआ होगा। ऑब्वियसली यहाँ भी तो एक तरह से मल्टीवर्स ही दिखाया जा रहा है। यही हमें एक डिवाइस भी दिखती है मिगेल ओहारा के पास, और आपको फर्स्ट मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन से याद ही होगा कि वहां इस डिवाइस को बनाया गया था। ये एक गिज्मो है और इससे मल्टीवर्स को ईजिली ट्रैवल किया जा सकता है। तो हाँ, इसी डिवाइस के हेल्प से मिगेल ओहारा ने सारे स्पाइडरमैन को एक जगह जमा करके ये लॉबी बनाई है। इवन आप यहाँ यही डिवाइस सारे स्पाइडरमैन के वेरिएंट्स के हाथ में देख सकते हो। और मुझे लिटरली इस डिवाइस से एंड गेम में टोनी स्टार्क का बनाया डिवाइस याद आया। भाई दोनों में काफी सिमिलैरिटी है, दोनों ही हाथ में पहने जाते हैं और दोनों से ही sort of time line travel किया जाता है। अगर आपको भी सिमिलैरिटी फील हुई तो कमेंट में जरूर बताना। यहीं पर जब पीटर बी पार्कर का अपीयरेंस होता है तो I guess सबने नोटिस कर ही लिया होगा कि उसकी बेटी भी है मेडे। बट इंटरेस्टिंग यहाँ मुझे ये लगा कि उसके पास अभी से ही स्पाइडर के पावर्स हैं, लेकिन देखो कॉमिक बुक्स में ऐसा नहीं था। मेडे को पावर्स पंद्रह साल की एज के होने के बाद मिला था एंड ऑब्वियसली उसे वहां किसी स्पाइडर ने नहीं काटा था, बल्कि जेनेटिकली ऐसा पीटर पार्कर के डीएनए के चलते हुआ था। यहीं पर मिगेल ओहारा बोलता है कि स्पाइडरमैन होना मतलब सैक्रिफाइस करना, जहां उसको चूज करना होगा कि किसी एक को बचाओ या फिर पूरे दुनिया को। और आगे इवन उसने अंकल बेन के डेथ के बारे में भी यही बोला था कि अंकल बेन की ही चलते उनमें से मैक्सिमम लोग स्पाइडरमैन बन पाए हैं। और इससे कंफर्म हो जाता है कि अंकल बेन की जो डेथ है वो स्पाइडरमैन बनने के लिए उसके वेरिएंट्स के लिए एक एब्सोल्यूट पॉइंट है। अगर कोई इसको रोक देता है तो यूनिवर्स डिस्ट्रॉय हो सकता है। इवन what if की सीरीज में भी ऐसा ही कुछ दिखाया गया था डॉक्टर स्ट्रेंज के कैरेक्टर के साथ। और इसी कॉन्सेप्ट से इस मूवी का बेसिक प्लॉट भी रिवील हो जाता है और पता चलता है कि ये सारे स्पाइडरमैन माइल्स के पीछे क्यों हैं। इसके बारे में डिटेल में मैं एंडिंग में बताऊंगा। यहाँ सैक्रिफाइस होने पर हमें ग्वेन के सामने एक स्पाइडरमैन मरा हुआ दिखाया जाता है। ये मोस्टली उसके यूनिवर्स का पीटर पार्कर ही होगा, जो कि उसके ओरिजिन स्टोरी में मरा था। देन इसी के साथ ऐसा लग रहा है कि माइल्स के फादर की भी यहाँ डेथ हो सकती है। यहीं पर हम स्पाइडरमैन की एक और वेरिएंट स्पाइडर बाइट को देख सकते हैं। ये एक ऐसी वेरिएंट है जो कि साइबर स्पेस में रहती है एंड इस यूनिवर्स में मोस्टली सब अपने अवतार के साथ एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं। समझ लो ये स्पाइडरमैन की वेरिएंट मेटावर्स में है। यही हमें फर्स्ट लुक मिलता है इस मूवी के one of the villain the Spot का। वैसे यूएसए में एक दूसरा ट्रेलर भी रिलीज किया गया था जहां हमें इसका एक फनी सीन भी देखने को मिला। इस कैरेक्टर के बारे में बस इतना समझ लो कि ये पोर्टल्स बना सकता है एंड ऊपर से इन्हीं पोर्टल से ये मल्टीवर्स भी ट्रैवल कर पाएगा। अब यूएसए की ट्रेलर की बात हुई है तो वहां स्टार्टिंग में कुछ एडिशनल सीन्स भी दिखाए गए थे माइल्स के उसके फैमिली के साथ के, जहां सबसे पहले उसके स्कूल वाले सीन में उसके बैग पे ध्यान दोगे तो हैशटैग बीएलएम लिखा है, which means कि ब्लैक लाइव्स मैटर। एंड जब उसकी माँ स्नैप करती है तो ध्यान देना प्यूर्टो रिको का एक फ्लैग भी दिखता है। ऐसा सिर्फ इसलिए दिखाने के लिए कि माइल्स हाफ स्पेनिश है। एंडिंग के जस्ट पहले हम बेन राइली के स्पाइडरमैन को भी स्पॉट करते हैं, जिसे आप स्कारलेट स्पाइडर के नाम से जानते होंगे। इस कैरेक्टर को पीटर पार्कर के डीएनए से ही बनाया गया था और ये बस स्पाइडरमैन का क्लोन है। इनिशियली बस इसे एज विलन इंट्रोड्यूस किया गया था, बट लेटर ये पीटर पार्कर को ही सपोर्ट करने लगा। एंडिंग में सारे स्पाइडरमैन को उनके गिज्मो में मैसेज आता है कि माइल्स को रोको एंड यहीं पे बहुत एपिक वे में स्पाइडरमैन का पॉपुलर मीम रिक्रिएट किया गया है। हमने रिसेंटली ये फर्स्ट मूवी में ही देखा था, देन इसे नो वे होम के लिए एक फोटोशूट में रिक्रिएट भी किया गया था एंड फाइनली अब यहाँ इसे एपिक वे में रिक्रिएट किया गया। यही एंडिंग में सारी स्पाइडरमैन के वेरिएंट्स मिगेल ओहारा के कमांड पे माइल्स को चेस करने लगते हैं। इवन इस वाले सीन में तो एक घोड़ा भी है, लेकिन क्वेश्चन आता है कि चेस क्यों कर रहे हैं, तो इसका आंसर मैं एक fan theories बना कर देता हूँ। मेरे गेस से हुआ क्या होगा कि स्टोरी में किसी पॉइंट पर माइल्स के फादर की डेथ हो जाएगी, जैसा हमने ट्रेलर में देखा भी। देन माइल्स ये चाह रहा होगा कि डेथ को रोक दिया जाए या फिर मल्टीवर्स का यूज करके रिवर्स कर दिया जाए, जैसे what if के सीरीज में डॉक्टर स्ट्रेंज ने करने का ट्राई किया था। बट मिगेल उसे समझाने की कोशिश करेगा कि जैसे अंकल बेन की डेथ के बिना वो लोग प्रॉपर स्पाइडरमैन नहीं बन सकते, वैसे ही उसके फादर की डेथ के बिना वो अपने यूनिवर्स का प्रॉपर स्पाइडरमैन नहीं बन पाएगा। तो हाँ, माइल्स के फादर की डेथ एक एब्सोल्यूट पॉइंट है और इफ इसे रोका गया तो यूनिवर्स डिस्ट्रॉय हो सकता है। लेकिन फिर भी ऑब्वियस है कि माइल्स रोकने का ट्राई करेगा एंड इसलिए सारे स्पाइडरमैन माइल्स के पीछे पड़ेंगे। तो हाँ यार, मैं तो इतना ही गेस कर सकता हूँ, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है। फिर भी आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट में जरूर बताना। एंड हाँ, यहाँ जितने भी वेरिएंट्स दिखाए गए हैं उन सबको ऑलरेडी मैंने पिछले ब्रेकडाउन में कवर कर लिया था। तो हाँ, यहाँ कौन कौन से स्पाइडरमैन को दिखाया गया है वो जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें। एंड अभी तक छह एक्टर्स ने लाइव एक्शन मूवीज में स्पाइडरमैन को प्ले किया है। ये एक्टर्स कौन कौन से थे ये जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.